Hello friends, trading Greeks में आपका स्वागत है। मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ ऑप्शंस की एक नई एल्गोरिदम। अभी टाइम हुआ है रात के दस बज रहे हैं और आज तेईस तारीख है, तेईस नवंबर। चूँकि मैं बिज़ी था, मुझे समय नहीं मिल पाया, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। बट आप जो वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और ये वीडियो की डिमांड काफ़ी लोगों ने रखी थी, इसलिए मैंने इस एल्गोरिदम को बनाया था। बना काफ़ी समय पहले बना लिया था बट इसे अपलोड नहीं कर पाया था मैं। तो आज मैंने फाइनली समय निकाल के इस एल्गोरिदम को अब फाइनली अपलोड करने वाला हूँ। ये एल्गोरिदम को रन किया था अभी जस्ट टेस्टिंग के लिए मैंने, और इसके रिज़ल्ट कुछ इस तरीके से शो हो रहे थे। ये बहुत सारी स्क्रिप्ट्स हैं इसमें। अब एल्गोरिदम जो बनी है, पहले एल्गोरिदम का लॉजिक समझ लेते हैं कि एल्गोरिदम का लॉजिक क्या रहेगा। एक चार्ट ओपन कर लेता हूँ मैं, ट्रेडिंग व्यू का ये चार्ट ओपन है। एल्गोरिदम का लॉजिक कुछ ऐसा है कि ये कोड है एल्गोरिदम का। एल्गोरिदम का कोड में सबसे पहले ये यहाँ से लेके तो हमने Python की जो भी लाइब्रेरीज थी इनको इंपोर्ट करी। फिर हमने किसी दूसरी फ़ाइल जो कि हमारा डॉक्यूमेंट डिटेल्स की फ़ाइल है, ये फ़ाइल, इसमें से हमने ये सभी जो user name password two F A वगैरह बाकी सब चीज़ें हैं ये हमने इंपोर्ट किया। एलाइस नाम की क्लास और सॉकेट ओपन को डिफाइन किया। हमने कुछ ब्लैंक लिस्ट बनाई, एम्प्टी लिस्ट हैं। उसके बाद हमने एक्सचेंज डिफाइन किया एन एफ ओ, और एक्सपायरी डेट को हमने मेंशन किया, पच्चीस नवंबर की एक्सपायरी है। यहाँ आप देखेंगे पच्चीस नवंबर की एक्सपायरी। तो अगर आपको कभी फ्यूचर में आ, इस एल्गोरिदम को किसी दूसरे समय के लिए करना है, तो सपोज़ ये नवंबर है, नवंबर की एक्सपायरी हो जाएगी, तो उसके बाद आप यहाँ पर नवंबर की जगह लिखेंगे दिसंबर। दिसंबर लिखने के बाद आप यहाँ पर दिसंबर महीने की जो भी एक्सपायरी डेट होगी उसको मेंशन करेंगे। तो दिसंबर महीने की एक्सपायरी डेट हो रही है तीस, तीस दिसंबर, तो यहाँ पे आप लिख देंगे तीस दिसंबर और इसको कर देंगे बारह। फाइल को सेव कर देंगे, रन करेंगे, एल्गोरिदम वर्क करेगी। मैं फिर से इसे पुराना कर देता हूँ। मैं ये कोड आपको बेसिकली समझाते जा रहा हूँ। कोड को समझाने में भी मैं आपको समझ में आ जाएगा कि एल्गोरिदम का जो वर्किंग है वो क्या है। उसके बाद ये टेलीग्राम का ये बोट मैंने बनाया था। अभी बोट के बारे में डिस्कशन नहीं करेंगे, बस इतना बता सकता हूँ कि ये बोट मैंने इसलिए बनाया था ताकि ये बोट जब भी मेरी सॉफ्टवेयर पे, मतलब मेरे सिस्टम पे कोई भी ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा तो वो ऑर्डर सेम मुझे टेलीग्राम में फट से अपडेट मिलेगा, चाहे वो प्रॉफिट बुकिंग होगी, लॉस बुकिंग होगी या कोई भी पोजीशन बनेगी, उसकी अपडेट मुझे टेलीग्राम पर मिलेगी, इसलिए था बनाया था। फिर यहाँ पे ये इवेंट हैंडलर है। इवेंट हैंडलर के अंदर हमने script open low high L T P previous close down सब चीज़ें हमने डिफाइन करी बेसिकली, आप देख सकते हैं यहाँ से। फिर उसके बाद यहाँ पे आती है कंडीशन। ये है एक्चुअल कंडीशन जो हमारी एल्गोरिथम जिस पे वर्क कर रही है। एल्गोरिथम की कंडीशन ये थी कि if gap is greater than one, तो गैप क्या है यहाँ पे, गैप ये है, High divided by previous close minus one. High लिया है मतलब कि गैप अप की बात चल रही है। तो जब गैप है और हाई से डिफाइन है, हाई कहाँ पर है, हाई ये है, तो इसका मतलब ये है कि अगर एल्गोरिदम में ये जो हाई है, मेरी कल की क्लोजिंग ये थी और मेरी कैंडल आज जो है ऊपर ओपन की, तो इसका मतलब ये है कि मुझे गैप अप ओपनिंग मिली है। तो gap is greater than one, अगर एक परसेंट से ज़्यादा का गैप है और ओपन एक्स और लो, मतलब ओपन और लो सेम है, तो पहला कंडीशन ये हुआ कि गैप एक परसेंट से ज़्यादा है, और दूसरा कंडीशन ये है कि अगर ओपन एंड लो उस पर्टिकुलर समय का, उस timeframe का अगर एग्जैक्ट सेम रहा है और script not in by filter list, ये फिल्टर लिस्ट थी मतलब एक ही स्क्रिप्ट बार बार ना दोहराए, इसलिए मेन कंडीशन दो ये इंपॉर्टेंट थी। पहला गैप, गैप जो है एक परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, और दूसरा गैप अप होना चाहिए, गैप नहीं, it's not just gap, it's a gap up. तो <clears throat> गैप अप जो है वो एक परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, ओपन एंड लो सेम होना चाहिए। तो हमारी स्क्रिप्ट, ये जितनी भी स्क्रिप्ट है हमारी, यहाँ पे देखिएगा लिस्ट बनी हुई है बहुत सारी स्क्रिप्ट्स की, ये इस पूरी लिस्ट में से वो पर्टिकुलर स्क्रिप्ट फिल्टर होकर आ जाएंगी जिनमें ये कंडीशन मैट हो रही है। उसके बाद हमने उसको अपेंड कर दिया ताकि वो बार बार रिपीट ना हो स्क्रिप्ट, और उसके बाद कॉल स्क्रिप्ट हमने लगा दिया। कॉल स्क्रिप्ट एक फंक्शन है, तो ये कॉल स्क्रिप्ट फंक्शन को मैंने कॉल किया जिसमें दो पैरामीटर थे, स्क्रिप्ट और एलटीपी, इनको हमने पास किया। कौन सी स्क्रिप्ट का, जो ये कंडीशन को मैट कर रही हैं, तो ये तो पहला कंडीशन हमने कर दिया। फिर दूसरा कंडीशन डला है स्क्रिप्ट इन ट्रेडिंग कॉल्स। तो अब स्क्रिप्ट क्या है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं, ये जो फंक्शन हमने डिफाइन किया था कॉल स्क्रिप्ट, इसको समझते हैं। कॉल स्क्रिप्ट का फंक्शन यहाँ नीचे लिखा हुआ है, ये है कॉल स्क्रिप्ट का फंक्शन। तो हमने वहाँ पे सिंबल सिंबल को कॉल किया और एलटीपी लिया, तो हमें क्या पता चला कि हमें उस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट का जो भी ट्रेडेबल स्ट्राइक प्राइस रहा होगा वो स्ट्राइक प्राइस हमको ये फ़िल्टर आउट करके देगा। और फ़िल्टर आउट करने के बाद आप रिजल्ट में दिखा सकता हूँ, मैंने थोड़ा देर पहले ही एल्गोरिथम चलाया था, इसे मैं बड़ा कर देता हूँ। रिजल्ट कुछ इस तरीके से था, यहाँ पे ए यू बैंक नवंबर 1220 का कॉल फिल्टर होके आया था, फिर उसके बाद बाटा इंडिया आया, फिर ब्रिटानिया आया, फिर गुजरात गैस, जेके सीमेंट, और ऐसे करके लिस्ट बढ़ती गई। इसमें लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पे ए यू बैंक था, बाटा इंडिया, ब्रिटानिया, वही मिली सेकेंड में हुआ है, Britannia, Gujarat gas, JK cement, L N T F H, M C X, P I industry, Siemens, star, Torrent power, ये स्क्रिप्ट फिल्टर होके आई। मतलब इतने बड़े यूनिवर्स में से हमको कुछ चार या पांच स्क्रिप्ट फिल्टर होके आई थी जिनमें ट्रेड होना था। तो ये इस फंक्शन के थ्रू, ये जो कॉल स्क्रिप्ट फंक्शन मैंने बनाया इसके थ्रू हुआ। तो इसने क्या किया, इसने सबसे पहले स्क्रिप्ट का पैरामीटर लिया, उसका एल टी पी लिया और उसको डिफाइन करने के बाद Aliceblue की ए पी आई से हमें ये नाम फेच करके दे दिए कि बाटा इंडिया नवंबर दो सौ दो हज़ार अस्सी का कॉल यहाँ से हमें इस पर बाइंग करनी है, अगर ये हमारे नेक्स्ट पैरामीटर को मैच करता है। तो हमने क्या करा, उनको सब्सक्राइब कर लिया और सब्सक्राइब करने के बाद उनको ट्रेडिंग कॉल्स नाम की जो ब्लैंक मतलब एम्प्टी लिस्ट थी उस पर मैंने अपेंड कर दिया। तो अब ट्रेडिंग कॉल्स के अंदर केवल वही स्क्रिप्ट हैं जो हमारी इस पहली कंडीशन को मैच कर रहे हैं। ठीक है, ये तो हो गया हमारा काम। अब दूसरा काम था जो कि दूसरा फिल्टर लगाया है वो ये है, if script in trading call, तो मतलब जो ट्रेडिंग कॉल में स्क्रिप्ट है अगर वो मैच कर रही है and script not in call trade, मतलब कि उसमें दोबारा ट्रेड ना हो, इसलिए मैंने उसको कंडीशन दे दिया कि फिर से दोबारा ट्रेड ना करें। और दूसरी चीज़, स्क्रिप्ट का open X and low, open मतलब ओपन एंड लो मतलब जो ऑप्शन का निकल कर आया है। जैसे कि अब भी मैंने जब चलाया था तो मेरे साथ क्या हुआ, यहाँ पे आप जाएंगे ऑर्डर्स पे देखेंगे तो ये कंप्लीटेड के अंदर आप देखिए L N T F H है, ये ये सुबह का है, उस समय कंडीशन कुछ भी नहीं थी, ये नौ बज के छः मिनट आज सुबह का रहा है। मैं अभी की बात कर रहा हूँ, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब की मैंने इसको रन किया, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे L N T F H का ऑर्डर गया था जो कि फेल, कैंसिल हुआ, रिजेक्ट हुआ है। अब L N T F H की कंडीशन क्या है, हमारी यहाँ पे कंडीशन यही है कि जो भी ऑप्शन में ट्रेड हो रहा हो, जिस भी ऑप्शन की स्ट्राइक प्राइस में ट्रेड हो रहा हो, उसका ओपन एंड लो सेम होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे जब देखिए अभी बारह मतलब बाईस एक मतलब अभी का समय है, तो इसका अगर मैं देखूं L N T F H का नब्बे का कॉल गया था, इसका आप देखिए ये ओपन एंड ये लो, ये दोनों सेम है, तो ये कंडीशन मैट हो रही है। मतलब कम से कम तीन से चार फिल्ट्रेशन होने के बाद ही हमारी कोई पोजीशन बनेगी। तो उससे एक बेनिफिट भी है, उससे बेनिफिट ये है कि सपोज़ करिए इतने बड़े यूनिवर्स में आपको आठ से दस स्क्रिप्ट मिल गई और वो आठ से दस स्क्रिप्ट मिलने के बाद आप ये कोशिश करें कि मैं सभी में ट्रेड कर पाऊँ तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर ट्रेडर के पास इतना फंड नहीं होगा ट्रेड करने के लिए। तो उससे अच्छा ये है कि जब उसमें तीन से चार फिल्ट्रेशन हो जाएंगे तो हमें एक या दो ही स्क्रिप्ट मिलेंगी ट्रेड करने के लिए, जिनमें हम आसानी से डेढ़ दो लाख रुपए के कैपिटल से ट्रेड कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटजी थी। ये स्ट्रेटजी काफ़ी बेनिफिशियल है क्योंकि आप देखेंगे, कभी मैं I R C T C का चार्ट दिखाता हूँ आपको। I R C T C का ये मैंने चार्ट लगा दिया। आप देखेंगे कई बार ये मार्केट में ओपन होता है, ओपन जैसे ये मार्केट में गैप अप ओपनिंग हो दिया और इंस्टेंटली एग्जीक्यूट करके हमको प्रॉफिट बुक करके निकाल देगा। मतलब सुबह नौ बज के बीस से नौ बज के तीस या नौ बज के चालीस या दस बजे तक हम अपनी पोजीशन में प्रॉफिट बुक करके एग्जिट हो चुके होंगे। अब पूरे दिन मार्केट कहीं भी जाए हमको उससे कोई मतलब नहीं है। अब एक प्रॉब्लम जो मैंने फेस करी है वो प्रॉब्लम मैं डिस्कस कर लेता हूँ। कोड समझा रहा था, पहले कोड पे ही पूरा हम ध्यान देते हैं। तो हमने यहाँ तक अपना काम डन कर लिया और यहाँ ये बाय कॉल ऑप्शन नाम का जो फंक्शन है, ये बाय कॉल ऑप्शन नाम का फंक्शन ये नीचे है, ये एक्चुअल में ऑर्डर प्लेस कर रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, क्वांटिटी डिफाइन हो रही है लॉट साइज से। लॉट साइज कहाँ से आ रहा है, एपीआई से हम फैच कर रहे हैं। बाय ऑर्डर प्लेस होता है, अगर बाय ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो गया तो एक सेल ऑर्डर प्लेस होगा। इसलिए आप यहाँ पे देखेंगे कि इंस्टेंटली ये देखिए सपोज़ करिए इसको मैं दिखा लेता हूँ, ये सुबह नौ बज के छः मिनट में जब मार्केट स्टार्ट भी नहीं हुआ तो उस समय मैंने रन कर दिया था। ये नौ बज के छः मिनट पे देखिए एक दो ऑर्डर गए हैं, एक बाय का गया एक सेल का गया। यहाँ पे भी अभी मैंने रात को रन किया तो बाय का गया सेल का गया, इसी तरीके से दो ऑर्डर जा रहे हैं। तो ये ऑर्डर एक्चुअल में क्या कर रहे हैं, एक प्रॉब्लम जो मैं फेस कर रहा हूँ वो ये फिर प्रॉब्लम है कि Aliceblue हमको ब्रैकेट ऑर्डर की फैसिलिटी नहीं देता है, ठीक है। तो अगर ब्रैकेट ऑर्डर की फैसिलिटी नहीं दे रहा तो फिर मैं ना तो आ, साथ में टारगेट डाल पाऊँगा ना ही एसएल का ऑर्डर डाल पाऊँगा। तो मैं कोई भी एक ऑर्डर डाल सकता हूँ। तो मैंने क्या करके रखा कि मैं यहाँ पे एसएल ऑर्डर डाल देता हूँ। एसएल मतलब स्टॉप लॉस, खुद का स्टॉप लॉस फिक्स कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट अगर बाइंग में गया और अच्छा मूवमेंट मिल गया तो तो भागता जाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये होता है ट्रेडिंग करने के लिए कि हमारा एसएल फिक्स है कि नहीं है। एसएल तो पहले से डिफाइन होना चाहिए ना, आपकी पोजीशन लेने के पहले ही आपको पता होना चाहिए कि मुझे मेरा कितना एसएल होगा। तो इसलिए मैंने क्या करा, मैंने पहले से एसएल डिफाइन करके रखा। अब एसएल को डिफाइन करने का जो तरीका था सबका अपना अपना होता है। मैंने क्या करके रखा कि यहाँ पे एक नॉर्मल सा एसएल लिया, ये देखिए product type delivery, trigger price पाँच रुपये, मतलब अब पाँच रुपये में अब ऐसा भी हो सकता है कि अगर बारह सौ का लॉट साइज है किसी स्क्रिप्ट का तो पाँच रुपये का मेरा एल टी पी से प्लस फाइव हंड्रेड, मतलब पाँच रुपये, तो वो पाँच रुपये ऊपर नीचे होगा, मतलब बारह सौ रुपये में छः हज़ार से सात हज़ार रुपये की रिस्क मैं लूँगा पर ट्रेड पे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी रिस्क रखना चाहते हैं, राइट। तो इसके लिए बहुत सारे मॉडिफिकेशन किए जा सकते हैं, देयर आर अनलिमिटेड मॉडिफिकेशंस. ये केवल एक जस्ट एन एग्जाम्पल कि अगर किसी के पास अच्छा खासा फंड हो और, और वो ट्रेड करना चाह रहा हो तो एल्गोरिदम के थ्रू इतने बड़े यूनिवर्स में कैसे स्टॉक का फिल्ट्रेशन मिली सेकेंड के अंदर वो कर पाएगा और उन्हीं स्टॉक में वो ट्रेड कर पाएगा। तो ये स्ट्रेटजी थी। तो ये यहाँ का ये जो कॉल फंक्शन था, ये कॉल फंक्शन ये था। अब ये बीच वाले जो मेन फंक्शन बना था, ये मेन फंक्शन का फंडा ये था कि हम पहले Aliceblue क्लास क्लास को डिफाइन कर रहे हैं, हमारी एक्सेस टोकन वगैरह जो भी है, लॉगिन आईडी से हम एक्सेस टोकन फैच कर रहे हैं और बाकी सब इन्फॉर्मेशन लेने के बाद हम एल्गोरिदम की टाइमिंग सेट कर रहे हैं। तो मैंने बीस की रखी है। मेरा मानना ये है कि जब नौ पंद्रह पे मार्केट स्टार्ट हो तो पाँच मिनट का ड्यूरेशन जो है वो डिफाइन कर देगा कि मार्केट में किस तरफ हल्के हल्के मूवमेंट होने वाले हैं। तो ये पाँच मिनट वेट करने के बाद नौ बीस पे ये एल्गोरिदम एग्जीक्यूट होगी और आपके ट्रेड स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो यही चीज़ से डिफाइन करना चाहिए। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स रहा है बट क्या करूँ, ये हैवी ऑप्शंस और डेरिवेटिव को एल्गोरिदम में डिफाइन करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, I know. But uh, मैं ये कह सकता हूँ कि आप में से कुछ लोग वो होंगे जो सीखना चाह रहे होंगे और कुछ लोग ऐसे होंगे जो ready to, ready to go material लेना चाह रहे होंगे। तो मैं मानता हूँ अगर स्टॉक मार्केट में आए हो और अगर पैसा कमाना चाहते हो तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, पहले सीख लो फिर उसके बाद काम करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इसलिए अगर मेरे जैसा बंदा आपको सिखाने में थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा है तो ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आपके काम आ पाया।
और कोशिश करूँगा कि मैं और भी कुछ नई एल्गोरिदम्स लेकर आऊँ। देखो मेरे माइंड में बहुत सारी एल्गोरिदम्स चलती हैं, बट समय ना मिलने के कारण मैं उन सभी को कर नहीं पाता हूँ, क्योंकि मेरे खुद के अलग वर्क रहते हैं इसलिए। आ, बीच में अभी हम बैंक निफ्टी निफ्टी में ट्रेड कर रहे थे, अभी दो दिन से मार्केट गिरता जा रहा है, मैंने बिल्कुल भी ट्रेड नहीं किया और ना तो प्रॉफिट बुक कर पाया ना तो लॉस बुक कर पाया, क्योंकि कोई पोजीशन ही नहीं ले पाई। आई होप कि अब जो ये नया महीना स्टार्ट होने वाला है दिसंबर, उसमें मैं कुछ नया कंटेंट लेकर आऊँगा और वो कंटेंट से मैं आपको बताऊँगा कि और कैसे एडवांस हम एल्गोरिदम के थ्रू वर्क कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में। हाँ, एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि ये एल्गोरिदम जो मैंने अभी आपको डिफाइन करी ये रिस्की हो सकती है। रिस्की कैसे हो सकती है कि अगर सपोज़ करिए यहाँ पे तो आपको पता है कि बाय ऑर्डर जैसे आपकी पोजीशन बनी तो उसके बाद इंस्टेंटली एक सेल ऑर्डर जाएगा जो कि आपका स्टॉप लॉस मतलब स्टॉप लॉस को फिक्स रखेगा। तो अब सपोज़ करिए किसी ने पाँच का रखा है, किसी ने दो का ही रख लिया, और अगर लॉट साइज तीन या चार हज़ार का निकला तो दो रुपये अगर मूवमेंट हुए नीचे की तरफ तो आठ हज़ार का लॉस होगा, और ऐसी कम से कम चार से पाँच स्क्रिप्ट पे ट्रेड डल जाएगा तब तो ये कहीं ना कहीं रिस्की हो सकता है। तो अगर आप रिस्क लेने की कैपेसिटी रखते हैं तो ही ट्रेड करें, अदरवाइज़ मैं यही कहूँगा कि केवल और केवल प्रैक्टिकल रूप में रखें, भले आप अपने डीमेट में एक रुपया ना रखें। जैसे मेरे मेरे Aliceblue में आप चेक करोगे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, खाली पड़ा हुआ जीरो फंड है। तो ये केवल टेस्टिंग के लिए यूज़ करता हूँ मैं, ट्रेड करने के लिए मैं अपने दूसरे अकाउंट यूज़ करता हूँ, राइट। तो ये सीखने की समय है, तो बस इसी तरीके से होता है। एक चीज़ और, जब आपका ट्रेड डलेगा तो आपको यहाँ पर लिख कर आएगा call trading list L N T F S ninety, ये लिख कर आया और यहाँ पे आप देखेंगे ये ट्रेड डल गया है। मैंने जो ट्रेडिंग एल्गोरिदम में यहाँ पे आप देखेंगे ये टेलीग्राम का जो ये फंडा मैंने रखा है, ये मुझे एक्चुअल में क्या करता है, ये मुझे मेरी अपडेट्स मेरे टेलीग्राम मोबाइल में भेज देता है। तो इन केस मैंने इस फाइल को सर्वर पर रख दी और सर्वर पर एग्जीक्यूट हो रही है, फिर भी मुझे उसकी अपडेट मेरे मोबाइल पर मिलती रहेगी, इसलिए मैंने बनाया था। एक नया चेंजेस Aliceblue ने किया है अपनी एपीआई में, वो चेंज ऐसा है कि पहले हम यूज़र नेम लिखेंगे, पासवर्ड लिखेंगे। टू एफ ए के लिए उन्होंने अब क्या करा है, डेट ऑफ बर्थ किया है। तो T F two F A में पहले आप जो भी लिखते रहे हो अपना नाम वगैरह, अब वो आप कुछ भी ना लिखें, सिंपली ब्लैंक में सपोज़ मेरी date of birth one nine nine zero है तो मैं केवल यहाँ पे टू एफ ए में वन नाइन नाइन ज़ीरो लिखूँगा और इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखूँगा, ठीक है। और ध्यान रहे आप इसको स्ट्रिंग में नहीं लिखेंगे, मतलब इस तरीके से आपको नहीं लिखना है, आप इसे प्लेन लिखेंगे, कुछ ऐसा विदाउट स्ट्रिंग रहेगा ये, केवल इंटीजर न्यूमेरिक वैल्यू में रहेगा ये, है ना। तो ये चेंजेस एपीआई में आए हैं, आप लोगों को कुछ लोग को प्रॉब्लम आ रही होगी एग्जीक्यूशन में, बट ये अपडेशन अपने अपनी एल्गोरिदम में ज़रूर कर लें, तभी आप एग्जीक्यूट कर पाएंगे। और अगर कोई डाउट आता है या फिर कोई मॉडिफिकेशन चाहिए है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में करें। मुझे जो लगता है मॉडिफिकेशन होगा वो मोस्ट पीपल का यही होगा कि यार पाँच हज़ार रुपये तक का एसएल कर दो, ताकि जब भी पाँच हज़ार रुपये आए तो उस हिसाब से वो पोजीशन मेरी एग्जिट हो जाए, राइट। तो वो चेंजेस भी हम कर सकते हैं, कुछ नहीं करना होगा यहाँ पे हमें सिंपली बस इतना लिखना है कि मैक्स लॉस, मैक्स लॉस नाम से एक मैक्स लॉस नाम से एक मैंने पाँच हज़ार लिख दिया और स्टॉप लॉस प्राइस जो है उसको हम लिख देंगे max loss divided by quantity. Max loss divided by quantity हो गया तो हमें एक नंबर वैल्यू मिल जाएगी। उस नंबर वैल्यू को हम इंटीजर में कर लेते हैं ये, और इसको हम कर लेते हैं integer. So max loss divided by stop loss price integer. तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया, स्टॉप लॉस प्राइस हो गया। और अब हम यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है 2.0 इसकी जगह पे हम लिख देंगे स्टॉप लॉस प्राइस। बस इतना चेंजेस करना था। अब आप ऐसा कर सकते हैं कि सपोज़ करिए कि आपका मानना ये है कि कोई भी ट्रेड हो उसमें मेरी रिस्क अगर तीन हज़ार रुपये की है तो वो तीन हज़ार रुपये ही रहे। तो इस तरीके से ये वर्क हो गया। सिंपली हमने छोटा सा मॉडिफिकेशन कर दिया। ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। सेम चीज़ ये पूरा का पूरा जो कोड है मैं ये वेबसाइट पे अपलोड कर लिंक में दे दूँगा आपको। लिंक में विजिट करके इस कोड को कॉपी कर लीजिएगा, अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कीजिएगा, कहीं कोई एरर आती है तो। एक चीज़ और बता दूं, आप जब कमेंट सेक्शन में अपनी कोई एरर लिखते हैं ना तो उसे पूरा डिस्क्राइब कर दीजिए या स्क्रीनशॉट दे दीजिए, क्योंकि वो एरर को मैं आप वर्बली बोलेंगे तो मैं समझ नहीं पाऊँगा कि क्या एरर आ रही है, है ना। तो नहीं तो फिर मेरी ईमेल आईडी है, आप उस ईमेल आईडी पे उसे भेज दीजिए, मैं शॉर्ट आउट करके आपको रिटर्न कर दूंगा। And thank you so much, have a good night.